जहें दोस्तों अंदे मातरा, अभी कुछी समय पहले जब ब्रिटेन के प्रहानमंतिर रिशी सुनक बने थे जो कि भारती मूल के हैं, तो कई लोगों का ये मानना था कि रिशी सुनक की जो पॉलिसी हैं वो भारत वंशियों के लिए काफी जादा फायदे मनसावित होंगी, लेकिन अब उन सभी को एक गहरा जटका लगने वाला है, क्योंकि अब वहाँ पर जो पॉलिसी बन रही हैं, वो भारत वंशियों को ध्यान में रखकर नहीं बन रही हैं, बलकि ब्रिटेन की समृद्धी को लेकर ही ध्यान में रखकर बन रही हैं, ऐसा कारण सीधा सीधा है कि भई रिशी सुनक की वफदारी आज की डेट में ब्रिटेन के प्रतीज ज्यादा है भरे ही उनका मूल निवासी जो मूल रूप से हो भारत के हो लेकिन उसके बावजूद भी आप कोई जी समझनी पड़ेगी कि भई देखी हैं तो ब्रिटेन के ही रहे रहे वैद भारती प्रवासियों पर भी पड़ रहा है पिछले चार साल के दोरान ब्रिटेन के ग्रह मंत्राले ने लगबख साड़े-चार लाख व्यक्ति कर आविदिनों में से लगबख 63,000 प्रवासियों को विबिन सरकारी विभागों को नौकरिया नहीं देने के आदेश जारी की और इंड में से 21,000 भारतीय भी कई सारे मीडिया पूल्टल से जब अलग-अलग सरकारी विभागों और प्रवावित भारतियों से डीटेल में बात करी उनसे परताल करी तो सामना आया कि रंगभेद और नसली पहचान के कारण भारतियों को अवैद प्रवाजी मान लिया जाता है उनकी दस्तवेज खारिच कर दिये जाते हैं वैद भारतियों को बैंक खाते खोलने हेल्थ केर से उधाय लेने से लेकर यात्रा करने तक में मुश्किल हो रही है दूसरी और भारतवनशी ग्रहमंतरी सुयला ब्रवर्मेन ने सुनक की नीतियों का समर्थन करते हुए हाली ने बयान दिया है कि अवैद प्रवासियों को रवांडा मतलब की अफरी की देश भेजना चाहती है सरकार के इस रवाईये से उत्साहित श्वेतर नसली संगठन प्रवासियों और शरणारतियों पर लगातार हमलावर भी होते जा रहे है ब्रिटेन में नीतियों का आकलन करने वाली सरकार की एक रिपोर्ट में सुईकार किया गया है कि दक्षिन एशियाई लोगों का विशेश करकि भारत से आने वाले प्रवासियों से भेदबा हो रहा है एक सरकारी अफसर ने मीडिया से बाचीत करते हैं तो कि तुरान माना की वैद रूप से ब्रिटेन में रहने वाले लोगों को चिन्हित करने में बड़ी सारी नीतियों में कोई जो नीतिया सामने निकल कर आई हो बिल्कुल असरदार नहीं रही है प्रवासी मामलों से जोड़ी जातर सरकारी अजेंसियां रंग के अधार पर ही फैसल लेती हैं माना वदिकार कारेकरता सूजन हैर का आरोप है कि वैद रूप से शरन मांगने वालों के हग खत्म कर दी गए हैं जबकि यूकरेन से आने वाले पौने तीन लाख लोगों को शरन दी जा चुकी है यूकरेन से आने वाले लोग अब्विसी बात है शुएत रहते हैं तो उनके स्वात बिल्कुल भी किसी प्रकार का रंगभेद नहीं हो पाता लेकिन भारती जो कि वहाँ पर रहे भी रहे हैं कायदे से स्थर्विस भी दे रहे हैं और सलीके से भी रहते हैं उसके बावजूद भी सिर्फ और सिर्फ रंग के अधार पर उनके साथ में ये सब चीज़े की जाती है अब यहीं पर मुझे एक बात और खटकती है जब कोई व्यक्ति भारत छोड़कर विदेश में नौकरी करने की जाने की सोचता है तो वो सोचता है कि उसको वहाँ जाकर मूलबूत सुधा है जादा अच्छी मिलेंगी जादा पैसा मिलेगा लेकिन उसके बाद फिर एक ये बात भी आ जाती है कि अगर हम लोग पर्चिस पैरिटी की बात करें तो जो चीज़ यहाँ पर एक रुपए की पढ़ती है वहाँ पर साड़ तीन रुपए की पढ़ती है और इसी अनुपात में पैकेज भी रहता है यहाँ का 10 लाक वहां क इस तरह की गटना है हुती ही रहती है तो जब आपको पता है कि आपके पास खुद एक ऐसा देश है जहां पर कि आप सरवाइब कर सकते हो तो फिर ऐसी जगे पर क्यों जाकर रहना जहां पर कि आपको मार-मार के कुट्ता बनाया जा रहा है यह अब्वेसी बात है यह सभी सवाल हैं जो कि एक जहन में आने चाहिए क्योंकि आप सिर्फ वहां पर अपने लिए नहीं जा रहा है बलकि आप अपने परिवार के लिए भी जा रहा है आपका एकना इस बारा में कमण करें जरू बताईएगा नेरे सुनियों विलात नहीं जाए हैं जाएबाद